Hello guys, welcome to the concept decoder. Guys, आपने थंबनेल देखकर अंदाजा लगा लिया होगा कि आज हम किस बारे में बात करना चाहते हैं। जी हाँ, आज हम BPSC AE के बारे में बात करना चाहते हैं कि कैलेंडर तो आउट हो गया है पर एई का कहीं नामो निशान नहीं है। वैकेंसी आएगी भी या बस तैयारी ही हम करते रहें। तीसरी बात, हम रिजल्ट आउट हो गया तो Cut-off वगैरह क्या है, इन सब के बारे में हम आज डिटेल में बात करेंगे। और देखिए, बात आज ऐसी होगी कि आपके मन में अभी तक जो भी सवाल होंगे वो सारे सवाल आपके क्लियर हो जाएंगे, ये मेरा दावा है। बस आप वीडियो को लास्ट तक देखिए, वीडियो को अंत तक बने रहिए। और देखिए, सबसे पहले तो हम बात ये कर लेते हैं कि चलिए अभी बीपीएससी का लेटेस्ट न्यूज़ क्या है। तो अगर आप देखते हैं लेटेस्ट न्यूज़, अभी 4 जनवरी को एक न्यूज़ आई है, रिजल्ट आ गया है। कौन सा रिजल्ट आ, आ चुका है? ये आ चुका है जो तीन बीस को, तीन बीस को जो एडवर्टीजमेंट पब्लिश किया गया था, उसके थ्रू जो एग्जाम हुआ था वो वाला उसका रिजल्ट आ चुका है। ये देखिए यहाँ लिखा हुआ assistant engineer civil competitive exam advertisement number 320। इसमें क्या रिजल्ट आया है? रिजल्ट देखिए, जितने लोगों ने, जितनी वैकेंसी थी करीब 27 लोगों का रिजल्ट अभी इसमें पब्लिश किया गया है। इसमें क्या Cut-off क्या गई है? Cut-off देखिए, इसमें Cut-off, एक तो बहुत सारे लोगों को Cut-off समझ में नहीं आएगी। चलिए मैं Cut-off आपको बताता हूँ कि Cut-off कैसे निकालना है, मार्क्स में कैसे कन्वर्ट करना है, कि आपके टोटल मार्क्स कितने आ रहे हैं, क्योंकि सीधा सीधा यहाँ नहीं है, यहाँ थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है, तो इसको कैसे करना है। देखिए, अगर हम कट, Cut-off देखते हैं you are की, तो you are की Cut-off गई है 62.804। इसको कैसे निकालना है, मार्क्स में इसको कैसे कन्वर्ट करना है? तो 400 में से क्या डायरेक्टली 60% है? नहीं, 400 में डायरेक्टली 60% कितना होता है? 400 में से डायरेक्टली 60% होता है 240, ठीक, 240 मार्क्स 400 में से डायरेक्टली 60% अप्रॉक्स है, अप्रॉक्स में निकाल के चलता हूँ। हाँ, लेकिन ये किन के लिए है? 240 का 60% माना जाएगा जो कि जॉब में है, जो वर्किंग एस्पिरेंट है उनके लिए माना जाएगा। जो यहाँ फ्रेशर है, फ्रेशर का मतलब ये जिनके पास वर्किंग एक्सपीरियंस नहीं है उनको एक अलग से है, जैसे कहा जाता है ना कि 25% जो उनको एक्स्ट्रा वैल्यू दी जा रही है वो किस हिसाब से दी जा रही है, वो मैं आज आपको बताना चाहता हूँ। तो देखिए, जो आपका Cut-off निकलेगा, एक फ्रेशर का निकलेगा, उसमें क्या करना पड़ेगा, इन 240 को आप ये मान लीजिए कि 240 75% है आपके मार्क्स, आपके मार्क्स का 75% है, तो आपके मार्क्स का 100% कितना होगा? तो आपके मार्क्स का 100% होगा 240 को आप 0.75 से डिवाइड कर दीजिए, ठीक, तो ये करीब आएगा आपका 320 के करीब, 320 के करीब ये आएगा। तो कुल मिला के आपकी जो you are की Cut-off गई है वो कितनी गई है? 320 मार्क्स गई है Cut-off you are category की। ये जो 62% पॉइंट एट जीरो फोर का मतलब यही है आप जिनके मार्क्स 320 से ऊपर रहे होंगे उनका सिलेक्शन इसमें हो गया है।
समझ में आ रहा है? समझ में आप बात समझ पा रहे हैं? इसका मतलब है कुछ ऐसे इसका निकाला जाता है। अच्छा, दूसरी बात ये है कि कट ऑफ तो बहुत ज़्यादा जा रहा है। आप ये सोच सकते हैं कट ऑफ तो बहुत ज़्यादा जा रहा है, ऐसे में हम तैयारी कैसे करेंगे। देखिए यहाँ एक बात और है, यहाँ बात यह है कि नंबर ऑफ वैकेंसीज कितनी थी, ये देखने वाली बात है। यहाँ नंबर ऑफ वैकेंसीज जो थी वो 27 थी। अब 27 वैकेंसीज में सभी के अलग अलग कट ऑफ गए हैं। जैसे अनरिजर्व के 62 गए हैं, अनरिजर्व फीमेल के 57 गए हैं, ईडब्ल्यूएस के 58 गए हैं, ईडब्ल्यूएस फीमेल का 46 बहुत कम गया है, एसटी का 47 गया है, मतलब एसटी कैटेगरी से कम गया है ईडब्ल्यूएस फीमेल का। ईबीसी का 56 गया है, ईबीसी फीमेल का 47, इसका 55, इसमें वन फीमेल इंक्लूड, इसका 50.128 है ना। ये ऐसा कट ऑफ गया है। मैंने आपको बता दिया है कैसे आपको मार्क्स निकालने हैं। इसमें बहुत सारे लोगों को बहुत सारा कंफ्यूजन था, ये कंफ्यूजन को आप क्लियर कर लीजिए। अभी जब तक गवर्नमेंट इसमें कोई और दूसरा सुधार नहीं करती है तब तक यही चलेगा। अगर कुछ नया होगा तो हमें एडवर्टीजमेंट के अंदर हम आपको बताएंगे, उसके बारे में इन्फॉर्म करेंगे, कोई नया प्रोसेस आएगा तब, ठीक। ये हो गई अपने रिजल्ट की बात। पहला रिजल्ट जो आया था उसमें ऐसा रहा है। देखिए 320 नंबर कट ऑफ जो जा रहा है, इसमें बहुत सारे लोगों को ये लग सकता है कि सर 320 बहुत कट ऑफ है, 400 में से अगर आप देखें तो बहुत ज़्यादा कट ऑफ है, बहुत हाई कट ऑफ है। तो यहाँ देखिए क्या है कि यहाँ तो पहली बात तो अभी निगेटिव मार्किंग नहीं थी, नो निगेटिव मार्किंग, ठीक। पहली बात तो यहाँ कोई निगेटिव मार्किंग थी ही नहीं। दूसरी बात यहाँ ये है कि जो जीएस और जीई का सब्जेक्ट है, जीएस और जीई का सब्जेक्ट है, ये सबके लिए मान लीजिए नया है, वो तो नया है सबके लिए। यहाँ तो पहली बात कोई निगेटिव मार्किंग नहीं थी, 320 कट ऑफ गया है। दूसरी बात यहाँ ये है कि नंबर ऑफ पोस्ट बहुत कम थी, नंबर ऑफ पोस्ट ये बहुत कम थी, इसके कारण क्या है कट ऑफ बहुत ज़्यादा ऊपर चला ऊपर चला जाता है। जनरली ऐसा होता है कि जब नंबर ऑफ वैकेंसी ज़्यादा होती है तो कट ऑफ कम जाती है, जब कम होती है तो कट ऑफ ज़्यादा जाती है। ये आमतौर पे जनरली यही होता है, यही आज तक का जो है तो रीति रिवाज ऐसा ही रहा है, कहीं ना कहीं हर एग्जाम में आपको यही देखने को मिलता है, है ना। तो अगर मान लीजिए इस बार जो इतनी पोस्ट जो खाली हैं, 1000 प्लस जो वैकेंसी है, ये जैसे आ जाती हैं, तो इसमें आपका कट ऑफ तब कितना जा सकता है? तब आपका ये, आप ये मानिए कि 270 से लेके 290 या 300, इससे ऊपर कट ऑफ नहीं जाने वाला है, है ना। आप इतना अंदाजा लगा के चलिए कि आपको इतना लेके चलना है, फिर भी आपको 300 प्लस की तैयारी लेके चलनी है, ठीक। 300 से कम की तैयारी आपको लेके नहीं चलनी है, मतलब जीएस और जीके इनको आपको बहुत तगड़ा लेके चलना है अभी से। इसीलिए हमने शुरू कराया था कि प्रॉपर आपको जो लोग सीरियस तैयारी करना चाहते हैं वो अच्छे से कर सकें। दूसरी बात ये है, बहुत सारे लोगों के क्वेश्चन ये है कि सर कैलेंडर आ चुका है, उसमें कोई नाम नहीं है।
बहुत सारे लोग बहुत ज़्यादा इसमें डिमोटिवेटेड हैं। सर बताइए, एग्जाम कैलेंडर आ चुका है, उसमें कोई यही का कहीं नामो निशान हमें दिख नहीं रहा है, हम कैसे तैयारी करें, कैसे हम अंधों की तरह लग जाएं तैयारी करने में। तो देखिए, चलिए मैं आपको कुछ इंटरेस्टिंग चीज़ें बताता हूँ, इंटरेस्टिंग फैक्ट्स बताता हूँ इसमें। आप थोड़ा कैलेंडर को ध्यान से देखिए। कैलेंडर को अगर आप ध्यान से देखते हैं तो इस कैलेंडर में बहुत सारे एग्जाम्स के नाम लिखे हुए हैं, जैसे पूरा दो पेज में रिलीज किया गया है। लेकिन इसमें सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि 2024 में कौन सा नया एग्जाम होगा, इसमें कैलेंडर में किसी भी एग्जाम के बारे में नहीं लिखा हुआ है। आपने केवल एई का बोला था, आप केवल ये सोच रहे थे कि एई का नाम नहीं है, जबकि इस कैलेंडर में अभी किसी भी एग्जाम का नाम नहीं है। मतलब ये कैलेंडर कौन सा है? ये कैलेंडर है कि जो अभी इसके पहले 2024 के पहले जो एग्जाम हो रहे थे या जिनका प्री हो गया है, मेंस बचा हुआ है, इंटरव्यू बचा हुआ है, या जिनका मेंस हो गया है, इंटरव्यू बचा हुआ है, तो उनका ओवरऑल फाइनल डेट दे दी गई है कि इनका ये ये टाइम पे एग्जाम होगा। मतलब ये कैलेंडर अभी पिछले वाले एग्जामों के लिए है, ना कि आगे आने वाले एग्जाम के लिए नहीं है। जैसे आप देखिए यहाँ एग्जाम्पल के तौर पे देखिए, यहाँ एई सिविल 2020 का दिया हुआ था, यहाँ दी हुई थी डेट की इकतीस एक दो हज़ार चौबीस को इसका रिजल्ट आएगा, क्योंकि इसका रिजल्ट थोड़ा पहले ही प्रकाशित कर दिया गया। आप यहाँ देख लीजिए, ये प्रीलिम्स एग्जाम की डेट है। भाई सबसे पहले तो प्रीलिम्स एग्जाम होगा ना, कोई भी एग्जाम आप देखो सबसे पहले प्री होगा, पहला एग्जाम होगा, पेपर वन होगा। उसमें देखिए क्या है, उसमें डेट कौन सी दी है, 2023, 2021, 23, 23, 23, 22, 23, 23, 22, 22, 22, है ना। इधर भी देख लीजिए, सभी तेईस बाईस के एग्जाम है, है ना। मतलब ये है कि 24 का कौन सा एग्जाम होना है अभी, इसके बारे में अभी इस कैलेंडर में कोई बात नहीं करी गई है। तो इसका सिंपल सा एकदम सॉर्टेड मतलब है कि अभी इसका कैलेंडर रिवाइज होगा और रिवाइज्ड कैलेंडर में आपको सारी वैकेंसी साथ में ए की वैकेंसी भी देखने को मिलेगी। हो सकता है वो एक महीने दो महीने में वो रिवाइज हो और फिर उसमें आपको सारी वैकेंसी प्रॉपर वे में देखने को मिले। ठीक, तो ये अपनी डाउट पहली बात तो ये क्लियर करके रखिए। दूसरी बात ये है कि जो लोग ये बोल रहे हैं कि सर आप लोग एक साल से बोल रहे हैं कि वैकेंसी आएगी आएगी, तैयारी करो, लेकिन वैकेंसी नहीं आ रही, हम कब तक ऐसा वेट करते रहें? आपकी बात भी ठीक है। अच्छा आप ये बताइए, ये वैकेंसी पिछली बार कब आई थी? 2020 में आई थी ना। आज कौन सा टाइम चल रहा है? 2024 चल रहा है। कितने साल हो गए? चार साल हो चुके हैं। चार साल में अभी वैकेंसी, एक भी वैकेंसी नहीं निकली है। चार साल में कितने रिटायरमेंट हुए होंगे ये तो आपको पता है। तो क्या इन चार साल में जितने रिटायरमेंट हुए हैं, जो लोग गए हैं, उनका काम अभी कौन संभाल रहा होगा? ऑब्वियसली जो लोग हैं वही लोगों में वर्कलोड बढ़ रहा होगा। तो क्या सरकार के ऊपर ये दबाव नहीं है कि वैकेंसी को फिल करे? ऑब्वियसली दबाव है, लेकिन क्यों नहीं भर रही है और कब भरेगी?
तो भरने का सबसे अच्छा पॉसिबल टाइम कब होता है? सबसे अच्छा होता है वो होता है आपका चुनाव। कहते हैं ना कि सरहदों में तनाव है, पता करो क्या कहीं चुनाव है, है ना। तो चुनाव का ही टाइम है जिस टाइम पे सारा कुछ आप काम करवा सकते हैं। और इसके लिए तो अगर वैकेंसी मान लीजिए नहीं निकालते हैं, एक महीने अगर इसमें देरी, एक से दो महीने से ज़्यादा देरी होती है तो इसमें हम सब चलेंगे, हम सब खुद चलेंगे, आप लोग मिलकर चलेंगे तभी, क्योंकि जब वैकेंसी है लगभग जब सत्रह अठारह सौ मिनिमम वैकेंसी है तो वैकेंसी क्यों नहीं निकाल रहे हैं? और यही समय है वैकेंसी को निकलवाने का। तो प्रॉपर इसमें आंदोलन करेंगे, सीधे बीपीएससी के गेट में जा करके, आयोग के द्वार में जा करके वहाँ अनशन करेंगे और वैकेंसी को निकलवा के रहेंगे। तो सिंपल सी बात है, वैकेंसी आएगी। मेरा तो यही मानना है कि वैकेंसी पहले ही आ जाएगी, हमें इसकी नौबत नहीं पड़ेगी। लेकिन हाँ, अगर पड़ती है तो फिर हम ये भी करेंगे। तो मेरा सिंपल सा कहने का मतलब ये है कि आप लोग तैयारी में फोकस कीजिए, कट आप देखिए, डरिए मत, आप लोग तैयारी में फोकस कीजिए। और तैयारी आपकी इस तरह से हो जानी चाहिए कि चाहे जनरल इंजीनियरिंग हो, जनरल स्टडीज हो, इनको इस तरह से आपको कंठस्थ कर लेना पूरी तरह से, एक एक क्वेश्चन इस तरह से सॉल्व कर लेना है प्रॉपर वे में कि आपको कहीं से भी कोई क्वेश्चन दे आप मतलब उसको कर सको। क्योंकि अगर आप जनरल इंजीनियरिंग और जनरल स्टडीज में स्कोर नहीं करते हैं तो यकीन मानिए आप बहुत बड़ी गलती करेंगे। इस बार भी बहुत बड़ी यही गलतियां हुई हैं। इस बार हमारे पास ऐसे ऐसे फ़ोन कॉल्स आ रहे हैं जो बोल रहे हैं कि मेरा केवल पाँच मार्क्स से सिलेक्शन रुक रहा है, मेरा केवल सात मार्क्स से रुक रहा है। क्यों रुक रहा है? हमने जनरल इंजीनियरिंग जनरल स्टडीज़ को हल्के में ले लिया था, बाद में ऐसे कर दिया, हमने सोचा निगेटिव मार्किंग है नहीं, ऐसे ही जाके दे देंगे, बस हो गया। अरे भाई, आपके स्टेट के अंदर एई की एग्जाम है, इसकी इंपॉर्टेंस आप समझिए। आईईएस की पोस्ट अगर आपको मिलती है और उसकी पोस्टिंग आपको कहीं बाहर दूर दराज इलाके में मिलती है तो उससे कई गुना अच्छी आपके होम स्टेट की जॉब है और असिस्टेंट इंजीनियर की जॉब है। समझ रहे हैं ना आप? तो इस एग्जाम की महत्ता को समझिए। बहुत सारे लोग जो ये पूछ रहे हैं कि सर गेट और ईएस का भी कर रहे हैं, हम क्या करें? देखिए सिंपल सी बात है, मैं आपको मना नहीं कर रहा हूँ। अगर आप लोग गेट और ईएस के लिए तैयारी कर रहे हैं, आपकी तैयारी बहुत अच्छी है तो कीजिए, और आप ये भी ध्यान रखिए गेट और ईएस हर साल होता है, है ना, मतलब ये हर साल होता है, आपको हर बार मौके मिलते हैं। हाँ, इसमें वैकेंसी भी बहुत कम होती है, है ना, ये तो बात है। लेकिन जो ये BPSC AE का है, ये हर साल आपको मौका नहीं मिलेगा। पता है आपको, आपको चार, चार साल से कोई वैकेंसी नहीं आई है, है ना, चार साल से कोई वैकेंसी नहीं आई है, तो ये हर साल नहीं मिलेगा मौका। ये मौका केवल आपको अभी मिलेगा, 2024 में ही मिलेगा। तो ये आपको है कि आपको इसको किस रूप में देखना है, आपको इसको तैयारी करना है या बस अभी ये बोलते रहना है कि कब आई कब। मैंने अक्सर देखा है कि जो लोग अक्सर ये बोलते रहते हैं कि वैकेंसी कब आएगी कब आएगी, और जब वैकेंसी आ जाती है तो वही लोग ये बोलते हैं कि वैकेंसी आ गई अब क्या करें, ब्लैंक हो जाते हैं पूरी तरह से। आप भी सोचिए कहीं आप भी तो इसी के शिकार नहीं हो रहे हैं। अभी आप ये सोच रहे हैं कि वैकेंसी आ जाएगी तब करेंगे, वैकेंसी आ जाएगी तब करेंगे। अभी तक मुझे दिन भर यही फ़ोन आते हैं, सर वैकेंसी कब आएगी कब आएगी। अरे सिंपल सी बात है, वैकेंसी आ जाएगी, हंड्रेड परसेंट आएगी। चार साल से जब वैकेंसी नहीं आई है तो वैकेंसी तो आना तय है उसका।
उसको कोई नहीं रोक सकता वैकेंसी को। यहाँ ये है कि आप किस तरह से अभी लगे हुए हैं, आप अभी से क्या पूरी तरह से सजग होके, पूरी तरह से सीरियस होके तैयारी करना शुरू कर दिए हैं, या बस आप भी इधर उधर बस भटक रहे हैं, बस यही बोल रहे हैं कि कब आएगी कब आएगी, इसी में लगे हुए हैं। फिर जिस दिन पेपर होगा बोलेंगे पाँच नंबर से रह गया, दस नंबर से रह गया। ये बातें मुझे सुनने में, ये बातें अगर मुझे कोई बोलता है तो मुझे बिल्कुल भी ठीक नहीं लगता, नागवार गुजरती है। अब लास्ट में चलिए मैं आपको एक आशा की, आप लोग जो इतने ज़्यादा डिमोटिवेटेड हैं, मैं आपको एक ऐसी चीज़ दिखाता हूँ कि आपको फिर बिल्कुल भरोसा हो जाएगा कि तैयारी आपको शुरू कर देनी चाहिए। वो है आपको आरटीआई का जवाब। ये देखिए, अभी आरटीआई लगाई गई थी, चौबीस दिसंबर को आरटीआई लगाई गई थी, आयोग में ही लगाई गई थी कि क्या है इसके संबंध में, क्या कोई हमें जानकारी चाहिए, कब आएगी वैकेंसी, कितनी है ना, ये सारी चीज़ें। तो इसका तीन तारीख को जवाब आया है। ठीक, क्या जवाब आया है देखिए, निर्देशानुसार उपयुक्त उपर्युक्त विषयक संदर्भ में कहना है कि आपके आवेदन दिनांक चौबीस बारह तेईस द्वारा मांगी गई सूचना के संबंध में कहना है कि आयोग में सहायक अभियंता के पदों पर नियुक्त हेतु प्राप्त अधियाचना के आलोक में विज्ञापन की कार्रवाई प्रक्रियाधीन प्रक्रियाधीन है और तत्संबंध में विस्तृत जानकारी विज्ञापन प्रकाशन के माध्यम से आयोग के वेबसाइट, इस वेबसाइट में उपलब्ध हो जाएगी। अब आप पूरी तरह से ये मान लीजिए कि ये वैकेंसी बहुत ही जल्द आपको कभी भी आयोग की वेबसाइट में आपको देखने को मिल सकती है। इसीलिए सारा टाइम इधर उधर जो आप दे रहे हैं इन सबसे दूर हट के प्रॉपर वे में तैयारी शुरू कर लीजिए। ये मैं आपको लास्ट टाइम बोल रहा हूँ, इसके बाद आपकी मर्जी है, आपको तैयारी करना है नहीं करना है, क्या कैसे करना है, अभी बैठे रहना, बाद में शुरू करना है, वो फिर आपकी मर्जी है। हाँ, लेकिन ये है कि अगर आपको एक सीट अपनी BPSC AE के अंदर पक्की करनी है तो आपको अभी से लगना होगा, क्योंकि यकीन मानिए जब वैकेंसी आ जाती है उसके बाद तो पूरी भीड़ आ जाती है, पूरी भीड़ आ जाती है, लाखों की भीड़ आ जाती है। और फिर वही होता है कि भीड़ में क्या होता है, भीड़ भेड़ चाल में चलती है। ठीक, फिर उस टाइम पे लोग यही कहते हैं कि कोई शॉर्ट ट्रिक बताइए, कोई कुछ शॉर्ट में बता दीजिए, शॉर्ट में हम कर लें। फिर उस टाइम पे देखिए हम कुछ नहीं करवा पाएंगे, सिंपल सी बात है। हमारा अभी से शुरू करने का मतलब क्या है, हमने अभी से शुरू इसलिए की है, लोग बाग, कई लोग तो ये बोल सोचने लगे थे कि हम क्यों अभी से शुरू कर दिए हैं, है ना। मतलब आप ये मानिए कि CONCEPT DECODER के अंदर बीपीएससी के अलावा कोई दूसरी बैच चल ही नहीं रहा, मतलब कि पूरी तरह से बीपीएससी के लिए ही डेडिकेटेड है, हम कोई और दूसरे एग्जाम की तैयारी करा ही नहीं रहे, क्योंकि हमें पता है कि देखिए ये वैकेंसी आनी है। और फिर उसके बाद जो स्टूडेंट सेलेक्ट होके आएंगे, देखिए सुकून तो वही मिलता है जब आप लोग सेलेक्ट होके आते हैं और फिर मिलते हैं, तो जो सुकून मिलता है वो सुकून देखिए फिर कहीं नहीं है, किसी में नहीं है वो सुकून, ना तो किसी जॉब में है और ना कहीं और है। तो देखिए हम तो यही चाहते हैं आप लोग सेलेक्ट होके आए और फिर हमारे पास आए।
इसमें जो हो सकता है, जो पूरी शिद्दत हो सकती है कंटेंट के अंदर, आपको पूरी शिद्दत से पूरा कंटेंट प्रॉपर दिया जा रहा है, है ना। इनफैक्ट सभी के लिए अलग अलग फैकल्टीज हैं। आपको अगर आप तो जानते होंगे, अगर आप नहीं जानते होंगे मैं थोड़ा सा आपको अपने यहाँ जो इसके लिए कोर्स चल रहा है उसके बारे में बता देना चाहता हूँ कि इसमें डेडिकेटेड हमारा बैच चल रहा है, उसका नाम है लक्ष्य बैच। और ये लक्ष्य बैच ज्वाइन करके प्रॉपर आप अपने लक्ष्य तक पहुँच सकते हैं। इसमें क्या है, इसमें जितना बीपीएससी के जो छह पेपर है, छह के छह पेपर में पूरी तरह से डेडिकेटेड, इसके प्रीवियस ईयर एनालिसिस के साथ साथ जितने भी प्रीवियस ईयर में जैसे क्वेश्चंस आए हैं उन सबको प्रॉपर अच्छे से एनालाइज करते हुए हर एक टॉपिक को उसी हिसाब से पढ़ाया जा रहा है। क्योंकि यहाँ एक बात और इंपॉर्टेंट है, क्या पढ़ना है उससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्या नहीं पढ़ना है या क्या छोड़ देना है। क्योंकि अगर आप बहुत ज़्यादा पढ़ लोगे भूल जाओगे, सिंपल सी बात है। इसीलिए यहाँ सेलेक्टिव कंटेंट, सेलेक्टिव अटेंशन देते हुए प्रॉपर इस तरह से करना है कि आपका कोई छूटे ना और बहुत ज़्यादा एक्स्ट्रा भी आपका बहुत ज़्यादा यहाँ बर्डन भी ना हो। ठीक, तो खासकर जो लोग जॉब में हैं वो लोग तो अभी तैयारी बिल्कुल शुरू कर दें, वो लोग आज से अभी से तैयारी शुरू कर लो। क्योंकि देखो आपको तो टाइम बिल्कुल नहीं मिलेगा, क्योंकि मुझे पता है अगर आप जॉब में हो तो आपको आठ दस घंटे पहले जॉब में देना है, फिर उसके बाद जो टाइम बचता है तो आप लोग एक से दो घंटे दे पाओगे। इसीलिए एक से दो घंटे अगर आप दे पाओगे तो आप लोग अभी तुरंत अभी से तैयारी करना शुरू कर दो। अगर आप ये नहीं कर रहे हो तो आप बहुत बड़ी गलती कर रहे हो। अभी से तैयारी करना शुरू कर दोगे तो जैसे जो जनरल इंजीनियरिंग का पोर्शन है या जनरल स्टडीज़ का पोर्शन है, ये आपके अच्छे से क्लियर हो जाएंगे, अभी आपके क्लियर हो जाएंगे, ज़्यादा टाइम आपको नहीं लगेगा। और जैसे मान लीजिए जब नोटिफिकेशन दो महीने तीन महीने जब भी नोटिफिकेशन आए तब तक में आपका एक बार हो जाएगा, फिर उसके बाद आप रिवीजन शुरू कर दोगे। ठीक, और अगर मान लीजिए निगेटिव मार्किंग हो सकती है तो उसके लिए भी तैयार रहिए आप लोग, है ना। ऐसा बिल्कुल मत निश्चिंत होकर बैठे रहिए कि निगेटिव मार्किंग तो है नहीं, कोई दिक्कत नहीं है, ऐसा बिल्कुल मत बैठिए और पूरी तरह से तैयार रहिए। और तैयार होके प्रॉपर वे में इस बार अगर आपने एग्जाम नहीं निकाला या इस बार आपको एग्जाम निकालना ही है, क्योंकि ऐसा मौका दोबारा पता नहीं शायद पाँच साल बाद ही मिलेगा। क्योंकि अगर मान लीजिए 2024 में वैकेंसी आती है, 2024 में आती है, इसके बाद फिर आप मानिए कि नेक्स्ट इलेक्शन जब अगला इलेक्शन होगा तभी फिर अच्छी खासी वैकेंसी आपको देखने को मिलेगी। ठीक, तो आशा करता हूँ आपके सारे डाउट्स यहाँ से क्लियर हो गए होंगे। और आप लोग देखिए अब ये मैसेज हमें बिल्कुल करना बंद कर दीजिए, फ़ोन कॉल में पूछना बंद कर दीजिए कि वैकेंसी कब आएगी। हाँ, आप ये देखिए कि आप तैयारी किस हिसाब से कर रहे हैं, और आप या तो ठीक है आप पूछ पूछिए, पूछना हो तो आप पूछते रहिए, पर एक देखिए इन बातों का कोई औचित्य नहीं है। इंपॉर्टेंट ये है कि अभी आप तैयारी किस हिसाब से कर रहे हैं, किस लेवल से कर रहे हैं तैयारी आप, और अभी आपकी तैयारी का क्या लेवल है। बाकी बातें, सारी बातें कहने का मेरा सार यही है कि आप प्रॉपर अच्छे से तैयारी करें, अपने अपनों का ख्याल रखें। Thank you so much.